Hi friends and welcome back to another video और जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं MIUI 12 हमें बहुत जल्द हम सभी को अपने phones के अंदर देखने को मिल सकता है और उसी के साब से आज एक बहुत तगडी news दोस्तों निकल कर आई है जो मैं आप सभी लोग को बताऊंगा MIUI 12 की जो development है वो पूरी तरह से start कर दी गई है और दोस्तों जो MIUI 11 की development है उसको आप बंद करा जा रहा है मतलब कुछ updates के बाद दोस्तों अब आपको MIUI 11 के updates देखने को नहीं मिलेंगे क्योंकि MIUI 12 की जो developments है वो दोस्तों बहुत तेजी से start होने वाली है तो आज हम दोस्तों इसी के बारें बात करने वाले हैं देखेंगे MIUI 12 के कुछ features के बारे में और इसकी releasing date के बारे में और जानेंगे यह हमारे phone में कब तक हम सभी लोग को मिलेगा तो वीडियो काफ़ इंटरस्टिंग होने वाली है तो चलिए दोस्तों इस कमाल की वीडियो को शुरू करते हैं तो हम बात कर रहे थे MIUI 12 की तो यह है दोस्तों एक official website आप सभी लोग जानते होंगे आप सभी बड़ी वेबसाइड है बिलकुर official website है आज इस पर एक news निकल कर आई है MIUI 12 को लेकर के Xiaomi ends MIUI 11 beta development in fever of MIUI 12 तो यह बिलकुर सच है और यहां पर दोस्तों जो MIUI 11 की development है वो दोस्तों बिलकुर stop होने वाली है मतलब उसको बिलकुर पूरी तरह से रोग दिया जाएगा क्योंकि MIUI 12 की जो development है उसको बहुत तेजी से start किये जा रहा है साफ साब बिलकुर mention कर दिया है और यहां पर दोस्तों इन्होंने जो MIUI 11 का last build number है यानि कि जो last update होगा उसे आप कह लिजे उसका दोस्तों जो build number है वो भी इन्होंने यहां पर दिखा दिया है अगर आप यहां पर देख पा रहे हैं तो 20.3.23 यह है दोस्तों MIUI 11 का last beta update आप इससे कह लिजे इसके बाद हमें कोई भी update नहीं मिलेगा MIUI 11 में पूरी तरह से उसका काम stop कर दिया जाएगा क्योंकि MIUI 12 की जो development है वो भी उन्हें start करनी है साथ में दोस्तों जैसे कि आप सभी लोग जानते है MIUI 11 चाइना में दोस्तों सेप्टमर 2019 में आ चुका था और वहां पर वो से launch कर दिया गया था और साथ साथ इंडिया के अंदर जन्वरी 2019 में MIUI 11 सभी devices को मिल गया था तो यह दोस्तों यहाँ पर पूरी confirm news है इससे पहले और मैं आपको एक बहुत बड़े application के बारे बताना चाहूँगा अगर आप घर पे बोर हो रहे हैं तो आप इस app को download कर सकते है boom games इसमें आप games खिल सकते हैं earn कर सकते हैं 10 रूपीज की game या 20 रूपीज की और इसमें आप दोस्तों अपना paytm के अंदर इसमें cash withdraw कर सकते हैं कोई KYC नहीं चीए नहीं दोस्तों कोई tax लगता instant दोस्तों withdraw हो जाता है और आप सभी लोग देखें मैंने आपके सामने withdraw करा और मुझे पूरे 13 रूपीज मिल गए तो link description में है जाए देख लीजे तो हम बात करें तो दो last bill number है वो यहां पर दिखा दिया है और मैंने दोस्तों आप सभी लोगों यह भी बता दिया जो कि MIU 11 का चाइना में जब launch हुए था वो September 2019 में और इंडिया के इंदर January 2019 में launch हुआ था तो यह बिल्कुर confirm news है इसके अलावा दोस्तों काफी सारे लोग MIU 12 के जो लोगो है उस जो होगा बात करें हम MIU 12 की 200 features के बारे में तो अब आप यहां पर देख सकते हैं यहां पर list of possible features जैसे global system wide dark mode यानि कि यह वो dark mode है जिसमें third party apps भी dark में चले आते हैं a new graphical user interface हमेशे की तरह एक new user interface मिलेगा improve AI features यानि कि जो भी आपके camera में जो भी आपके optimize पूरी तरह से change हो support for clone apps, improve energy saving function यानि कि ultra battery saver, improve management of app permission और यह दोस्तों जितने features दे रखे हैं यहां पर यह तो आप सभी लोग का MIU 12 के अंदर मिलें गई और भी काफी सारे features हैं जैसे कि Android 11, Android 10 के gestures और भी आपको काफी सारे features इसमें add के जाएंगे और आप में से काफी सारे लोग इस बात को लेकर confuse होंगे कि MIU 12 पहले कौन से devices को मिलेगा तो उसमें दोस्तों Xiaomi Mi 10, Xiaomi Mi 10 Pro, Redmi K35G, Redmi K20, Mi 19 Pro, Redmi K20, Mi 90, Redmi Note 8 Pro, Redmi Note 8, Redmi Note 7 Pro, Redmi Note 7, Poco F1 तो devices तो बहुत सारे हैं support जो कर रहे हैं phone MIU 12 को लेकिन जो पहले update मिलेगा वो मिलेगा Mi 10 Pro, Mi 19 तो ये devices हैं जिनको MIU 12 सबसे पहले देखने को मिल जाएगा और अगर बात करें इसके releasing date की तो मैं आपको बता दू इसकी जो beta testing है MIU 12 की वो start हो चुकी है और आपको दूस्तों October या फिर December 2020 तक MIU 12 devices में देखने को मिल सकता है उससे पहले beta इसकी जो है वो भी leaks हो सकती है और आप इस बात को बिलकुर note कर लिजे कि ये जो update है MIU 11 ये last beta update होने वाला है इसके बाद हमें MIU 11 में कोई भी update नहीं मिलने वाला है क्योंकि हमें MIU 12 जो है वो मिलेगा तो ये तो दुस्तों MIU 12 के बारे में थोड़ी सी information और अगर आपको पसंद आई हो तो आप वीडियो को प्लीज लाइक कीजिए चैनल पर फर्स टाम आया है तो आप चैनल को subscribe भी कर सकते हैं मिलता हूं next वीडियो में तब तक के लिए thanks for watching